इस तजरुबे में हम कन्वेंशन कनर्स पर नजर डालेंगे इसके लिए एक जार में ठंडा पानी और एक छोटी सी फिल्म की डिपी दरकार है पहले डिपी के अंदर थोड़ा सा पोटाशियम परमेगनेट डालें और इसमें गर्म गर्म पानी भरें पानी रंगीन हो जाएगा और पिर डिपी का डखकन लगाएं जिसके अंदर एक सुराख होगा इस एक ढागे से गर्म पानी की डिपी को उठाएं और ठंडे पानी के जार में रख दें जैसे ही आप इस जार को इस को जार में रखेंगे आपको हैरानी होगी बिलकुल नीली धाराएं उपर की जानिब उठेंगी जैसे कोई आतिश फिशा पूट रहा हो ये कर्वेंशन करंट ऐसे लगेंगे जैसे आतिश फिशा निकल रहा हो इसकी वज़े ये है कि गर्म पानी हलका है और वो उपर उटने की कोशिश करता है यहां हम देख सकते हैं कि बैगनी आतिश फिश्या की लहरे बड़े पानी की समंदर में आहिस्ता आहिस्ता करके मिल रही है अगर इसी नजारे को हम इस तरफ से देखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे कोई एटमी जलजला हो या जैसे कोई एटमी बादल हो इसकी एक ही वज़े है कि गर्म पानी थोड़ा हलका होता है और वो उपर उठता है और इसी वज़े से कई लहरे तयार होती है